नमस्कार दोस्तों जै मातादीद आप सुभी का बहुत बहुत स्वागत करती हैं आपका अपना योट्यूब चैनल में दोस्तों इस वीडियो में आज बात करने वाले हैं आपके राश्री के देनिक राश्रिफल के बारे में जो कि हर राश्रिफल आपके चंद राश्रिफल पर आधारी थे इस समय आपका बिजनर्श करियर कैसा रहेगा लव लाइफ कैसी रहेगी और श्वास्थे की महत्पूंट जानकारी हम आपको देंगे शाथ ही वीडियो के अंत में एक सट्टिक उपाय दिये गए हैं जिन्हें जानकर आप इस दिन को और भी ज़्यादा खास और बहतर बना शकेंगे तो अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें शाथ ही बैल आइकन को प्रेश करके आल पर सेलेक्ट कर लें आपकी राशी से जुड़ी सबी महत्पूंट जानकारियां आप तक सब से पहले पहुँच जगे तो आए इस वीडियो को प्रारंब करती हैं उससे पहले भगवान भोले नात का जो भी सच्च भगती हैं वीडियो को लाइक करके एक प्यारा शक कमेंट जै भोले नात हर हर महादेव लिखेगा उन्हें भगवान भोले नात का शीधा आसिरवात प्राप्त होगा आज के सुब दिन की सुरुबात करते ही आज के पंचांग सी 11 अक्टूबर 2021 सोमबार का दिन है और आज मी नमास के सुपलपक्स की सश्टिति थी है और नक्षत रहेगा जेश्ठा योग की बात करे तो सुभागी नामक सुब योग रहेगा और चंद्रमा की जोश्टिती है वह रहेगा ब्रिश्चिक राश्य में दोपहर 12 बज़कर 56 मिनट तक इसके उपरांत धनू राश्य पर संचार करेगा आज का सुब शमय तकरिवन 11 बज़कर 50 मिनट से 12 बज़कर 26 मिनट तक रहेगा यहाँ शमय में किसी भी परकार की नए कारी की सुरवात बिलकुल कर सकती है आज का अशुब शमय यानि राहो काल की बात करे तो सुबह 7 बज़कर 52 मिनट से सुबह 9 बज़कर 19 मिनट तक रहेगा यहां शमय में किसी भी प्रकार की नए और शुब कारी की सुरुवात बिल्कुल ना करें अन्य था कारी में भीगन बाधाई आशकती है चलिए बात करती हैं आज का देनिक राश्रिफल बहुतायत और शम्रिधी के नए कारी क्रम को सुरू करने के लिए दिन एकदम शही है एकदम अच्छा दिन है यदि आप एक नई परियोजना के बारे में और निर्नित महसूस कर रहे हैं जिसके लिए आपने काफी विचार किया है तो यहां कारिवाही करने का शही समय है बहुत बढ़िया दिन है आज आप जो भी कुछ करने का फैसला लेंगे वह अंतत शफलता की ओर ले जाएगा और आज आपको शवी कामों में शफलता मिलेगी और शवी काम आपका शफल होगा इसके उपरांत यहां समय आज की घटनाए पैसे के बारे में आपके द्रिष्टी कौन को बदलने और आपकी नकरात्मक विचारों को संसोधित करने में भी मदद करेगी शेहत की बात करें तो यहां समय आप लंबे समय से आकर बाहर में हैं लेकिन कुछ दिनों से एकसरसाइस नो कर पाने के मतलब यहां नहीं है कि आप इसे कभी नहीं कर पाएंगे आपको बता दें आपके आजपास कोई है जो नकरात्मक वाइब्स को फैला रहा है और वही आपको बोरी तरह परभाविद भी कर रहा है आपको बता दें अपने संबंधों को कुछ समय दें और उसके साथ कुछ शमय बिताने की आप कोशिश करें और इस बिच अपनी उर्जा का सही उप्योग करने और भले के लिए करें लव लाइब की बात करें तो आज यहाँ बहुत जरूरी है कि आप अपने परिवारिक मामलों में खास दिल चस्पी लें इसके उपराती हश्व में आप काफी समय से अपने करियर की बरती बदताओं के लिए भी अपने रिस्तों की अंदेखी कर रहे हैं आपको बता दें आपने अपने करियर में जो करने की ठानी है वह भी आपने हाशिल किया है इसलिए अब आपको अपना ध्यान रिष्टों की और लगाने की जरूद है आपको बता दें अपने रिष्टों को पोशुद करना इस समय आपके जीवन में कुछ महत पूर्ण तत तो आप थोड़े बहुत खर्चीले हो सकती हैं और पैशा भी आज़ाब का कुछ ज्यादा खर्च हो सकता है अपने सोच समझ कर खर्च करें और अपने बजट का भी ध्यान रख कर ही खर्च करें तो आपके लिए अच्छा रहेगा और ज्यादा खर्च करने की आदत एक दिन आपको परिशानी में भी ड्याल सकता है आपको बता दी ऐसा लगता है कि आपका अवचेतन अध्यात्मिक मार्ग दर्शकों के लिए संकेतों द्वारा निर्देशित है और यहीं आप फंस रहे हैं लेकिन अपनी सारी बचत खोने की किमत पर नहीं वास्ता में यहाँ अच्छा समय नहीं होगा बस धैरी रखें और चीजी शबी परकार की धीरे धीरे ठीक होती जाएंगी फाइदे की बात करें तो बिजनस को लेकर यात्रा हो सकती है अचानक धनलाब के योग बन रहे हैं और पुराने दोस्त आपको मदद करेंगे नुक्सान के अगर बात करें तो जीद में आकर अपना नुक्सान कर सकती है और यहाँ शमय नोकरी पैशा के लिए दिन ठीक नहीं है उधार पैशा देने से आजब बची अनिता पैशा आपका फंश सकता है उपाई की बात करें तो काले कुट्टे को दोध फिलाएं और आ आज आपका शुबरंग नीला कलर है और भाग शाली अंक आज आपका आठ है